और इसके चमकीले हरे स्केल्स खतरे की चेतावनी देते हैं। इसके सिर का आकार ताबूत के जैसा है। तैरने में माहर ये सांप दलडल के किनारे पर शिकार ढूंडता रहता है। किसी शिकार की गंध मिली और ये पीछे पड़ गया। ग्रीन मामबा को देखते ही खौफ होता है। लेकिन इसके शिकार ज्यादा तर मौकों पर इसे देख भी नहीं पाते। इसका सेल, नर्व्स, मसल्स और दिल पर असर करता है। जिससे सांस लेने में नाकामी से तुरंट मौत हो जाती है। पूरे शरीर में मौझूद ताकतवर मसल्स और स्केल्स के नीचे की लचीली खाल की बदालत ये चुहे को साबुत निगल लेता है। सिर की तरफ से पकड़ कर एस्टन वरीन मामबा को शिकार के अपने तौर तरीके को पानी भरे मैदानों के हिसाब से बदलना पड़ा है। ये सांप अफरीका के दक्षिनी हिस्सों के हरे भरे तकिये इलाकों में ही रहते हैं और इने पानी से भरी इन जगहों पर शिकार करना पसंद है